हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Moni and welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं फिर से एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ आई हूं, जिसमें मैंने बहुत ही अच्छा सा एक टॉपिक कवर किया है जो कि काफ़ी लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, जो भी इस तरीके की वीडियो को पसंद करते हैं। तो मैं बता दूं, वीडियो का जो टॉपिक है वो है sampling, मर्चेंडाइजिंग से रिलेटेड है ये, और मर्चेंडाइजिंग में ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए, वीडियो को ध्यान से देखिए। ये उन लोगों के लिए है जो कि अपनी स्टडी कंप्लीट कर चुके हैं और अपनी न्यू जर्नी स्टार्ट करने वाले हैं, तो उनके लिए ये काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो sampling क्या है? sampling जो process है हमारा, लाइक फैक्ट्री में जो काम स्टार्ट होता है वो हमारे sampling से ही स्टार्ट होता है। तो आज इसके बारे में मैं डिटेल आपको बताने वाली हूँ। Garment मैन्युफैक्चरिंग में क्या process फॉलो करते हैं और sampling किसे बोला जाता है, तो वो सारा मैं आपको बताने वाली हूँ। तो sampling क्या है? Sampling is one of key elements in the pre production process in a garment industry. Like जो प्री प्रोडक्शन process होता है उसे ही हम sampling बोलते हैं। तो sampling हमारे जैसे ही फैक्ट्री में, फैक्ट्री में नहीं कह सकते, जैसे ही सीज़न स्टार्ट होता है उसके स्टार्टिंग से ही sampling हमारी स्टार्ट हो जाती है। कई बारी जो फैक्ट्री में हमारे डिज़ाइनर होती हैं वो लाइक सीज़न को देखते हुए बाहर के टेस्ट के अकॉर्डिंग अपने डिज़ाइंस बनाना स्टार्ट कर देती हैं और sampling स्टार्ट कर देती हैं। दूसरा, हमें जो बायर से टेक पैक आता है, लाइक बायर ने हमें टेक पैक भेजा हो, या बायर सबसे पहले क्या करता है, लाइक अगर आ, कुछ भी ना हो, टेक पैक से भी पहले कई बारी बायर ऐसे करते हैं कि हमें बायर हमें स्टोरी बोर्ड भेज रहा हो, मूड बोर्ड भेज रहा हो, तो हमको उसे फॉलो करते हुए, लाइक जो भी डिज़ाइनर है, भी डिज़ाइनर है उस चीज़ को फॉलो करते हुए वो सैंपल क्रिएट करती हैं एंड वो फिर बायर के पास जाता है। बायर को पसंद आता है तो उस पर वो कुछ डिज़ाइंस बायर्स उसमें से सेलेक्ट करते हैं एंड उसके बाद उस पर ऑर्डर आता है। यही process होता है। तो इसी को हम थोड़ा डिटेल में जानेंगे। तो एक तो ये हो गया। दूसरा क्या होता है कि हमारे पीडी मर्चेंट होती हैं, हमारे Export House में पीडी मर्चेंट होती हैं। PD merchant means product development. तो उनका क्या है कि उनके पास बाइंग हाउस से या बायर से, डायरेक्ट बायर है तो बायर से हमारे पास टेक पैक आता है। टेक पैक में हमारे पास डिज़ाइंस होता है, लाइक बायर ही हमें स्केच उसमें भेजते हैं, उसमें फैब्रिक मेंशन होता है, उसमें लाइक जो भी डिटेल हमें जो भी गारमेंट से रिलेटेड डिटेल चाहिए वो सारी चीज़ें उसमें होती हैं। बट उसमें ये नहीं है कि जो हमें बायर ने बोला हमें एक्चुअल में वही चीज़, बट हम कोशिश करते हैं कि बिल्कुल क्लोज होनी चाहिए, लाइक प्रिंट हो एकदम क्लोज होना चाहिए उसके। ऐसा नहीं कि अगर उसने जो कलर दिया हमें उसी को फॉलो करना है, वो बाद का process होता है। लेकिन जब प्रोडक्ट डेवलप होता है तो उस टाइम पे हम उसकी क्लोज चीज़ें बनाते हैं।
लाइक फैब्रिक जो लिखा है लिखा है बायर ने वो फैब्रिक लेंगे हम। प्रिंट्स जिस तरीके का उसमें आया हुआ है तो लाइक सीज़न में किस तरीके का प्रिंट चल रहा है या जो क्या बायर ने हमें भेजा हुआ है उससे रिलेटेड हम सोर्स करते हैं फैब्रिक है उस चीज़ को फॉलो करते हुए तो हम डिज़ाइन डेवलप करते हैं। जब हमने प्रोटोटाइप सैंपल बायर को भेज दिया, लाइक जो भी रिक्वायरमेंट थी उसके अकॉर्डिंग हमने बना दिया और भेज दिया, तो जब बायर उस सैंपल को सिलेक्ट करता है एंड उसके बाद वो सोचता है कि हमें ऑर्डर देना है इस चीज़ पे, तो उनमें से जो भी हमने डिज़ाइंस भेजे हैं उसमें से जितने भी डिज़ाइंस वो सिलेक्ट करे एंड उसके बाद वो ऑर्डर प्लेस करते हैं। तो जब ऑर्डर प्लेस करने की बारी आती है तो एक्चुअल हमारा फिर जो process होता है प्री प्रोडक्शन वाला वो स्टार्ट हो जाता है। फिर हमें एक्चुअल फैब्रिक, एक्चुअल प्रिंट, फिर जो भी प्रिंट है जैसे उसने सिलेक्ट किया, कई बारी होता है ऐसा होता है कि बायर ने सपोज़ जो हमने प्रोटोटाइप सैंपल भेजा था तो बायर ने उसे बायर को अच्छा लगा, प्रिंट अच्छा लगा, जो डिज़ाइंस है वो अच्छा लगा बायर को। तो कई बार ऐसे होता है कि लाइक प्रिंट तो अच्छा लगा बट उसे क्या है कि उसमें चेंजेस चाहिए, लाइक जो भी फ्लावर का कलर है उसमें सपोज़ हमने पिंक भेजा है तो उसकी जगह येलो चाहिए, तो इस तरीके की चीज़ें उसमें वो चेंजेस करा के बायर चेंजेस लिख के और वो सारी डिटेल वापस से हमें भेजते हैं। तो हम फिर से सैंपल डेवलप करते हैं। अभी भी हम sampling में ही चल रहे हैं, अभी भी हम sampling process में ही हैं, बट हम धीरे धीरे प्रोडक्शन के क्लोज आ रहे हैं। तो अब क्या करेंगे कि जैसे बायर ने कलर चेंज कराया, फैब्रिक चेंज कराया, या फिर फैब्रिक वही है, प्रिंट में कलर में थोड़े चेंजेस किए, फिर हम उसको डेवलप कराते हैं। लाइक अब जो है अब हम एक्चुअल प्रिंट डेवलप करने में डालेंगे प्रिंटिंग होने के लिए। लाइक हमने जो भी फैब्रिक बायर ने सिलेक्ट किया है एक्चुअल फैब्रिक लेंगे एंड उसके बाद हम प्रिंटिंग के लिए process करेंगे। लाइक उसके बाद बहुत सारे process होते हैं, मैं इतना डिटेल में अभी नहीं जाऊंगी, और मोटा मोटी जो हम process फॉलो करते हैं बस वही चीज़ अभी मैं आपको बताने वाली हूँ, क्योंकि ये वीडियो जो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो बिगिनर्स हैं, जो अभी अपनी जर्नी स्टार्ट करने वाले हैं, उनके लिए है। तो काफ़ी शॉर्ट में बताऊंगी मैं, ताकि जब वो जाएंगे और धीरे धीरे अपना जब वो स्टार्ट करेंगे तो उनको समझ आएगी चीज़ें, इजीली समझ पाएंगे। तो ये उनके लिए है। तो हमारा फैब्रिक डिसाइड हो गया, लाइक एक्चुअल फैब्रिक बायर ने हमें बता दिया कि एक्चुअल फैब्रिक क्या होगा, एक्चुअल फैब्रिक क्या होगा एंड प्रिंट ये होगा, प्रिंट का कलर ये होगा। तो उस तरीके से फिर हमारा वो डेवलप होके आता है। प्रिंट डेवलप होके आ गया, फैब्रिक हमारे पास डेवलप होके आ गया एंड उसके बाद हम फिर से सैंपल डेवलप करते हैं। तब तक में हमारे पास बायर से मेज़रमेंट्स भी आ चुके हैं। लाइक बायर ने हमें sampling के बाद क्या करेंगे, हम फिट सैंपल बनाएंगे। लाइक अब हमें मेज़रमेंट कंफर्म करना है, मेज़रमेंट क्लोज़ करना है, क्योंकि जब हमारे पास ऑर्डर आ जाता है तो फिट हमें क्लोज़ करना होता है। हमारा सेकेंड स्टेप जो होता है वो होता है फिट क्लोज़ कराना। तो जब हम फैब्रिक प्रोसेसिंग में हमने डाला हुआ है, लाइक जब हमारा फैब्रिक डेवलप होने गया हुआ है, प्रिंटिंग के लिए गया हुआ है, तो जब तक प्रिंटिंग में टाइम लग रहा है तब तक हम यहाँ पर अपने फिट को क्लोज़ कर सकते हैं। फिट से बोलते हैं कि जो भी हमारे बायर का मेज़रमेंट है, एक बेस मेज़रमेंट होता है हर बायर का, उस बेस मेज़रमेंट को फॉलो करते हुए हमें सैंपल बनाना होता है। तो अब हम प्रोडक्शन में जा रहे हैं तो हमें धीरे धीरे टाइम से चीज़ें क्लोज़ करनी है, इसलिए तो जब तक हमारा वो फैब्रिक डेवलप होके आएगा तब तक हमारे पास यहाँ पर अपने इन हाउस फैब्रिक, बहुत सारे फैब्रिक होते हैं जो बायर ने हमें बोला हुआ है, लाइक जो क्वालिटी फॉलो करने के लिए बोला हुआ है वो क्वालिटी हमारे पास इन हाउस होती है। जो इन हाउस हमारे पास फैब्रिक है हम उसमें फिट क्लोज़ कराएंगे तो उसमें आपका मेज़रमेंट क्लोज़ हो जाएगा। और फिर जब हमारे पास सैंपल सॉरी जब हमारे पास फैब्रिक डेवलप होके आ जाता है तो हम फिर पीपी सैंपल डेवलप करते हैं। तो पहला हो गया हमारा sampling डेवलपमेंट सैंपल, दूसरा हो गया हमारा फिट सैंपल, एंड तीसरे पे हम आते हैं वो हो जाता है हमारा pre production sample, PP sample. Sample ही हमारा लाइन में हैंग किया हुआ होता है एंड पूरी प्रोडक्शन उसी सैंपल को फॉलो करती है। तो उसके भी लाइक अब सैंपल कितने बनते हैं, जैसे डेवलपमेंट सैंपल है तो उसमें कितने सैंपल बनेंगे, तीन सैंपल बनते हैं। एक बायर के पास जाता है, एक हमारे पास रहता है काउंटर, और एक जाता है बाइंग हाउस को। डिपेंड करता है, अगर आपके डायरेक्ट बायर हैं तो दो या तीन सैंपल बनेंगे, लाइक दो सैंपल बायर को चला जाता है, एक बायर का होता है, एक हमारा काउंटर होता है, वो भी बायर को जाता है, और तीसरा हम अपने इन हाउस रखते हैं ताकि हमें कुछ भी देखना हो कि हमने वो सैंपल जो बायर को हमने भेजा है वो कैसा था सैंपल, तो वो भी हमारे पास देखने के लिए होना चाहिए। तो वो आ, साइन होने के लिए जाता है, लाइक बायर उस पर करेक्शन करके, मार्क करके, साइन करके वो सैंपल हमें वापस भेजते हैं कि हम उसे आगे जो भी फॉलो करेंगे तो उस पर बायर के साइन होते हैं। तो इस तरीके से हम सैंपल बनाते हैं। पीपी में भी सेम process है, कई सारी फैक्ट्री है लाइक तीन सैंपल बनाते हैं, कई सारी फैक्ट्री है चार samples बनाते हैं। लाइक तीन सैंपल का बताऊं मैं आपको, एक बायर के पास, एक बाइंग हाउस और एक हमारा काउंटर। लाइक एक बाइंग हाउस का काउंटर हो गया और एक हमारा काउंटर हो गया। लेकिन आ, चार सैंपल हम इसलिए बनाते हैं क्योंकि हमारा काउंटर भी चला जाता है बाइंग हाउस के पास। लाइक जो भी बायर वहाँ से करेक्शन उन्हें बताते हैं तो वो सैंपल पे करेक्शन करके या सैंपल पे साइन करके वो हमें वापस देंगे, इसलिए वो सारे ही सैंपल चले जाते हैं। तो फिर हमारे पास पीछे देखने के लिए कुछ भी नहीं है कि हमने क्या बाइंग हाउस को भेजा, क्या हमने बायर को कौन सा सैंपल भेजा है, बायर को हमने कौन सा सैंपल भेजा है, वो किस तरीके से उसमें क्या स्टिचेस थे, आ, क्या ट्रिम्स और ये सब कैसे लगाया है, कैसे फॉलो किया हुआ है। तो उस चीज़ को देखने के लिए हमारे पास एक काउंटर होना चाहिए। तो ये तो नंबर्स हो गए samples के, बाकी यही process पूरे प्रोडक्शन में फॉलो होता है। तो कई तरीके के samples बनते हैं, तो मैं थोड़ा सा आपको डिटेल करती हूँ कि कितने तरीके के सैंपल होते हैं। लाइक पहला तो आपको बताया मैंने डिज़ाइन सैंपल, डेवलपमेंट सैंपल, फिर हो गया आपका प्रोटोटाइप सैंपल, प्रोटोटाइप अप्रूव हो गया, ऑर्डर्स आ गए, उसके बाद का जो सैंपल है वो बताती हूँ मैं आपको। उसके बाद का है PP sample, pre production sample. आते हैं TOP sample, top of production, उसके samples बनते हैं। उसके बाद है शिपमेंट सैंपल, फिर है प्रेस सैंपल कि प्रेस किस तरीके से होगा, किस तरीके से पैक होके जाएगा। तो कई तरीके के samples होते हैं, लाइक साइज सेट सैंपल, उसमें सारे साइजेस को फॉलो करके पूरा साइज सेट बना के बायर को भेजा जाता है। लाइक जब हमारे पास ऑर्डर आ जाता है उसके बाद भी कई तरीके के samples बनते हैं। लाइक आपका PP sample, pre production sample है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उसके बिना प्रोडक्शन स्टार्ट नहीं हो सकता, तो वो हो गया हमारा। लाइक उसको ही पूरे प्रोडक्शन में उसको ही फॉलो किया जाता है। उसमें सारी एक्चुअल चीज़ें लग के जाती हैं, जो भी आप जो भी ऑर्डर प्लेस किया हुआ है बायर ने, उसमें जो एक्चुअल चीज़ें यूज़ होंगी, कौन actual print, actual fabric, actual trim, label, tag, सब कुछ उसमें लग कर ही जाएगा। तो वो है हमारा पीपी सैंपल, उसको पीपी सैंपल बोलते हैं, प्री प्रोडक्शन सैंपल। उसके बाद भी कई तरीके के samples जाते हैं बायर को, लाइक कई सारे बायर्स हैं, salesman sample, TOP sample, TOP sample भी इंपॉर्टेंट सैंपल है आपका, top of production, TOP sample, top of production वो जाएगा। शिपमेंट सैंपल है, साइज सेट सैंपल है, कई तरीके के samples हैं। लाइक ऐसा नहीं होता कि ऑर्डर प्लेस हो गया, हमने पीपी अप्रूव करा लिया, प्रोडक्शन स्टार्ट हो गया तो मर्चेंट का काम बंद हो जाता है। काम नहीं बंद होता, जब तक शिपमेंट चली नहीं जाती है तब तक मर्चेंट का काम ख़त्म नहीं होता है। हमें टीएनए अपडेट करके रखना होता है कि जो भी हमारे शिपमेंट की डेट है वो मीट कर पा रही है या नहीं, प्रोडक्शन उस स्पीड में है कि नहीं, तो इन चीज़ों को फॉलो करते रहना पड़ता है मर्चेंट को। उसके बाद पीपी के बाद भी कई सारे samples होते हैं, लाइक कई तरीके के सीलर सैंपल जाते हैं बायर को, टीओपी सैंपल है, सेल्समैन सैंपल है, प्रेस सैंपल है, तो कई तरीके के सैंपल होते हैं। जो भी बायर साइज़ चार्ट फॉलो करता है उस तरीके से उसके सारे साइजेस के samples बनेंगे और उस तरीके से ही पैक होगा। जो बायर ने हमें फॉलो करने के लिए भेजा हुआ है उसको ही हमें फॉलो करना है। लाइक वो सारा हमारे टेक पैक पे जो हमारा पीओ आता है, टेक पैक आता है, उन सब पे चीज़ें मेंशन होती है, तो हमें उसको ही फॉलो करते हुए पूरे प्रोडक्शन को फॉलो करना है। तो साइज सेट में सारे samples बनेंगे, लाइक अगर extra small, small, medium, large, XL, double XL, triple XL जितने भी हैं वो सारे samples बनेंगे और वो सारे samples फिर बायर को उस तरीके से ही फोल्ड होके जो हमारा एक्चुअल प्रोडक्शन में जो फोल्ड पैकिंग फॉलो होना है उस तरीके से ही फोल्ड होके पैक होके बायर को जाएगा। उसमें सारी चीज़ें होनी चाहिए, कोई भी एक चीज़ मिसिंग नहीं, like label, tag, wash care.
सैटन रिबन, हैंगर लूप, जो भी चीज़ उसमें लग रही है वो सारी चीज़ें। उसके बाद पैकिंग में भी बाद में हैंगर पैक बोला है, पॉली बैग में बोला है, साइज़ डायमेंशन क्या होनी चाहिए, वो सारी चीज़ें उसमें फॉलो होती हैं। तो मर्चेंडाइजिंग बहुत ही इंटरेस्टिंग है अपने आप में। लाइक जो भी लोग हैं इस फील्ड से, जब आप जॉब के लिए जाओगे तो आप वहाँ पर देखोगे, जब आप जॉब के लिए जाओगे तो अपने आप ही आपको पता चलेगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और जो लोग एक बार मर्चेंडाइजिंग कर चुके हैं, अगर वो लाइफ टाइम जॉब कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर वो आ, किसी रीज़न से जॉब छोड़ भी देते हैं तो इन फ्यूचर में कोई भी बिज़नेस करें उसको वो बहुत अच्छे से कर पाएंगे। लाइक उसमें इतनी सारी चीज़ें होती हैं ना, इतने परफेक्शन से चीज़ें हमें सिखाई जाती हैं ना फैक्ट्री में। लाइक जो भी हमारे बायर्स होते हैं, फॉरेनर्स होते हैं, उनके साथ काम करके ना इतना मतलब इतने परफेक्ट हो जाते हैं हम चीज़ों में कि जब हम अपना काम शुरू करेंगे, चाहे कोई भी बिज़नेस हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप Garment Manufacturing में ही बिज़नेस करें या फिर आप बुटीक ही खोलें, कोई भी बिज़नेस करेंगे उसमें बहुत ही हेल्प होने वाला है। तो ये था आज का छोटा सा टॉपिक जो कि मेरे कई सारे मर्चेंडाइजिंग से रिलेटेड videos देखने वाले जो मेरे व्यूवर्स हैं वो बहुत पसंद करते हैं। मैंने देखा है मेरे ऐसे वाले videos पे बहुत अच्छे व्यूज़ हैं, तो thank you so much. और आज का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करिए, share कीजिए एंड मेरे channel को subscribe कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Till then bye bye and मिलते हैं फिर मेरी नेक्स्ट वीडियो में।